हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग। मेरा नाम नबील है। एप्पल रिलीज किया iOS 17.2 का डेवलपर बेटा और पब्लिक बेटा 2। आप सभी के आईफोन्स के लिए जो भी डेवलपर बेटा या पब्लिक बेटा प्रोफाइल पे अपने आईफोन को चला रहे हो या प्रोग्राम में एनरोल करके रखा है, उनको ये अपडेट देखने मिलेगा। क्या कुछ इसमें नया है, क्या कुछ खास है, क्या सही है, क्या गलत है, सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, चेकआउट करेंगे इस वीडियो के अंदर कि इस वाले अपडेट में आपको क्या कुछ देखने मिलने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं अपडेट के साइज की, तो 751.5 MB का अपडेट है। छोटा अपडेट भी नहीं है, बड़ा अपडेट भी नहीं है, ठीक ठाक साइज का अपडेट है। अपडेट करने से पहले मेरा ये जो फोन है, ये मेरा 14 Pro Max है, ये चल रहा था iOS 17.2 के ऊपर, लेकिन बीटा 1 के ऊपर, और यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस थी 740 GB के आसपास। अपडेट से पहले के बिल्ड नंबर के अंदर आपको एंड में G देखने मिलता था और अपडेट से पहले मोडेम फर्मवेयर था 2.20.02। अपडेट के बाद यहाँ पे 19 GB available free space घट गई थी और ये चीज सेम हमने देखी थी iOS 17.1 के अंदर। तो ये चीज और 17.1.1 के अंदर भी सेम चीज हमने देखी थी। तो ये चीज एक मुझे जो है काफी कंसर्निंग लग रही है कि एप्पल अपडेट्स पुश कर रहा है, लेकिन 19 GB 20 GB जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो हवा क्यों हो जा रही है, कहाँ गायब हो जा रही है, समझ नहीं आ रहा। यहाँ पे देख सकते हैं बिल्ड नंबर के एंड में फिर से G है, यानी कि iOS 17.2 का स्टेबल वर्जन के लिए अभी और बहुत सारे बेटा वर्जन से हमको गुजरना पड़ेगा। और यहाँ पे नया मोडेम फर्मवेयर भी है जिसके अंदर 2.20.04 मोडेम फर्मवेयर नंबर आपको देखने मिलता है। क्योंकि मेरा आईफोन 14 Pro Max है तो यहाँ पे ये चीज जो सबसे पहली नई चीज आई है वो यहाँ पे मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर सकता। यही 15 Pro Max पे अगर मैं बेटा वर्जन चला रहा होता तो यहाँ पे ये चीज मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके बता पाता, लेकिन मैंने 14 Pro Max पे चला रखा है क्योंकि स्टेबल वर्जन में ज्यादा लोग इंटरेस्टेड रहते हैं, तो यहाँ पे ये दिखा नहीं सकता, इसलिए मैं स्क्रीनशॉट यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे कैमरा की सेटिंग्स के अंदर फॉर्मेट्स में आपको एक चीज देखने मिलेगी, special video for Apple Vision Pro। और जब आप इसको कर देंगे एनेबल तो वीडियो में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको ये फोन रोटेट करने बोलेगा लैंडस्केप मोड में, और फिर आप स्पेशल वीडियो शूट कर सकते हैं जो एप्पल विजन प्रो में ही आप जो है अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। तो विजन प्रो लेना चाहते हो और अभी से कुछ मेमोरीज बना के रखना चाहते हो तो वो चीज का फायदा उठा सकते हैं, लेकिन मुझे इतना कोई इस बात का अभी फिलहाल सेंस नहीं लगता। लेकिन हाँ, अभी इसको टेस्ट कर रहा है एप्पल और विजन प्रो आते ही ये भी चीज आपको देखने मिलेगी आपके आईफोन 15 प्रो और आईफोन 15 प्रो मैक्स पे, उससे पुराने किसी भी फोन पे नहीं मिलेगी और 15 के नॉन प्रो मॉडल्स में भी देखने नहीं मिलेगी ये चीज। सीरी से अब आप ऑल्टीट्यूड भी पूछ सकते हैं, ये इस अपडेट में नया एप्पल ने ऐड किया है। What is my altitude, what is my current altitude, can you tell me about my altitude.
Interesting question. Interesting question. I don't have an answer for that. Is there something else?
लेकिन यहाँ पे जैसे मैंने इसको 3-4 बार पूछा ये मुझे बता नहीं रहा है, लेकिन ये चीज़ इस वाले अपडेट के अंदर एप्पल ने एनेबल किया है। अगर आप एप्पल मैप्स को रन कर रहे हो और वो बैकग्राउंड में है तो सीरी को आप ET के बारे में पूछ सकते हो, ये भी इस अपडेट में है, लेकिन मेरे लिए ये फीचर काम नहीं कर रहा है। मे बी हो सकता है कि इंडियन रीजन के अंदर अभी ये अवेलेबल नहीं किया एप्पल ने। इस वाले अपडेट के अंदर एप्पल ने सेटिंग्स के अंदर जनरल के अंदर कवरेज को जो है अलग जगह पे मूव कर दिया है। कवरेज वो चीज़ होती है जहाँ पे आपके पास जितने भी एप्पल डिवाइसेस है जो आपके एप्पल आईडी से लिंक्ड है उसमें कितने एक्सपायर्ड है और कितने जो है अभी भी कवरेज उनके एक्टिव है, वो सब यहाँ पे दिखाएगा। हालांकि मेरे जो डिवाइसेस कवरेज के अंदर है, जैसे एप्पल वॉच है मेरा iPhone 15 Pro Max, iPhone 15 series के बाकी फोन्स है, मेरा मैकबुक है, वो सब यहाँ पे दिखा नहीं रहा है। तो अभी भी ये बगी है, लेकिन यहाँ पे इसकी पोजीशन मूव कर दिया एप्पल ने ऊपर की तरफ। एप्पल टीवी का इस्तेमाल करते हो तो एप्पल टीवी प्लस का आइकन जो है यहाँ पे आपको इस तरीके का देखने मिलेगा नया वाला। सेटिंग्स के अंदर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आपको मिलता है सेफ्टी चेक, और सेफ्टी चेक के अंदर आपको मिलता है सेंसिटिव वार्निंग कंटेंट, और इसके अंदर अब आपको कॉन्टैक्ट्स का भी ऑप्शन देखने मिलेगा। तो कॉन्टैक्ट शेयरिंग के टाइम पे अगर किसी ने आपको कुछ वल्गर इमेज वगैरह जो है भेज दिया है न्यूडिटी वाली, तो वो चीज यहाँ पे डिटेक्ट हो जाएगी और ये उसको भी ब्लर कर देगा, क्योंकि अभी नेम ड्रॉप वगैरह आ गया तो उसमें कोई मस्ती ना करे, इसलिए ये चीज यहाँ पे दी हुई है। अब इसके रिलीज नोट चेकआउट कर लेते हैं और क्या कुछ बग्स इसके अंदर अभी भी मौजूद है वो आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगे। तो एयर ड्रॉप के अंदर जो नोन इशू है वो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें जो है वो फेल हो सकता है, तो ये इशू यहाँ पे है। इसके बाद एप्पल म्यूजिक से रिलेटेड कुछ नोन इशूज है, जैसे फेवरेट सॉन्ग प्लेलिस्ट वगैरह जो है टाइम लगाएगा अपीयर होने के लिए। I message contact की वेरिफिकेशन में कुछ न्यू फीचर्स वगैरह दिए जो पहले मैं बता चुका हूँ, और इसमें रिजॉल्व भी चीजें है कि कॉन्टैक्ट वेरिफिकेशन चेक मार्क वगैरह जो है अब शो अप हो जाएगा, लेकिन और भी नोन इशूज इसके अंदर भी आपको देखने की। ऑब्वियसली बेटा वर्जन है और अभी जो बिल्ड नंबर है उसके एंड में जी है, धीरे धीरे ही जो है ये फिक्स किया जाएगा। जर्नल एप्लीकेशन जो नया आया है उसके अंदर भी काफी सारे इश्यूज है, डुप्लीकेट जर्नलिंग सजेशन होगा, तो ये चीज अभी सब यूज करेंगे, ये सिर्फ टेस्ट करने के फीचर्स है, इसलिए यहाँ पे काफी सारे आपको बग और काफी सारी चीजें जो है प्रॉब्लमेटिक देखने मिलेगी इस अपडेट में। यहाँ पे देख सकते हैं लिस्ट जो है काफी लंबी है, लेकिन वो हीटिंग इशू, वो बैटरी ड्रेन, वो सारी चीजें अब यहाँ पे फिक्स कर दिया है एप्पल ने। अब बैटरी लाइफ के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो बैटरी लाइफ के बारे में यहाँ पे इस फोन में बताना जो है नामुमकिन है, क्योंकि ये मेरा प्राइमरी डिवाइस नहीं है। ऑब्वियसली मेरा 15 Pro Max है और स्टेबल वर्जन पे चला रहा हूँ, तो उसके बारे में आपको अपडेट कर सकता हूँ। लेकिन बैटरी हेल्थ देख सकते हैं आप 92 पे मेंटेन्ड है। तो यहाँ पे सडन बैटरी हेल्थ ड्रॉप और सब प्रॉब्लम जो iOS 17 आते ही हो रहा था वो अब यहाँ पे नहीं हो रहा है। और रही बात नेटवर्क की, तो यहाँ पे नया मोडेम फर्मवेयर आया है, तो नेटवर्क रिलेटेड कुछ इश्यूज सॉल्व होते नजर आएंगे। फिलहाल मुझे कोई इशू जो है यहाँ पे था नहीं, सेलुलर डेटा हो, वाईफाई, ब्लूटूथ, एयर ड्रॉप हो या फिर हॉटस्पॉट हो। एयर ड्रॉप का इशू था तो 17.1.1 के अंदर जो रिसेंट अपडेट आया उसमें एप्पल ने फिक्स किया। इसमें भी मैंने सिम कार्ड डाल के रखा है, ऐसा नहीं है, ये सब चीजें मैं टेस्ट करता हूँ। जैसे यहाँ पे एक एयरटेल का सिम है इसके अंदर, लेकिन हाँ बहुत ज्यादा इस फोन को इस्तेमाल नहीं करता क्योंकि अपना प्राइमरी डिवाइस जो है दूसरा है और स्टेबल वर्जन की ज्यादा जानकारी मुझे आपको देनी होती है। परफॉर्मेंस देखिए दोस्तों, जनरल तो अच्छा ही है, सारी चीजें प्रॉपर्ली वर्क कर रही है। बेटा वर्जन ये ऐसा भी नहीं है कि कुछ चलेगा नहीं, हर चीज प्रॉपर्ली चलेगी, ऐप क्रैशिंग वगैरह आपको देखने मिलेगी। तो बेंचमार्क्स हम यहाँ पे देख लेते हैं, इससे हमको पता चलता है परफॉर्मेंस घटा या बढ़ा है। सीपीयू हिस्ट्री देख लेते हैं सबसे पहले, तो यहाँ पे पहले सिंगल और मल्टी कोर का स्कोर आपके सामने 2627, 6710 और अभी का है 2637 और 6147। तो यहाँ पे मल्टी कोर स्कोर में मुझे ड्रॉप देखने मिला, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके पहले भी 68, 67, 68, 67 की रेंज में था, लेकिन अचानक यहाँ पे ड्रॉप देखने लगा, थोड़ा कंसर्निंग है, लेकिन फिर से एक बार टेस्ट करके हम देखेंगे। कभी कभी अपडेट इंस्टॉल करने के बाद थोड़ा इशू आ सकता है, हालांकि मैं वेट करता हूँ, फोन को कूल डाउन होने देता हूँ, उसके बाद ही टेस्ट करता हूँ। और जीपीयू स्कोर भी देख लेते हैं, तो यहाँ पे 22,703 था, अभी है 22,896। तो बस सीपीयू का जो मल्टी कोर का स्कोर है उसमें थोड़ा सा मुझे यहाँ पे कंसर्न लग रहा है कि इतना ड्रॉप क्यों हुआ। थोड़ा बहुत ठीक है, 50 पॉइंट 100 पॉइंट यहाँ पे ठीक है, चलते रहता है। 6800, 67, 68, 67 ऐसे ही था ऑल्टरनेटिंग, लेकिन यहाँ पे आ गया 61 पे, तो ये थोड़ा कंसर्निंग लगा मुझे। अगर आप स्टेबल वर्जन पे हो तो आपको कोई सेंस नहीं बनता दोस्तों इस वाले अपडेट को डाउनलोड इंस्टॉल करने का, क्योंकि ऐसी कोई यहाँ पे चीज नहीं है ग्राउंड ब्रेकिंग जो अभी के अभी आपको ट्राई करनी है। हाँ, अगर आप बेटा वर्जन पे ऑलरेडी हो तो आप कर सकते हैं 17.2 beta 2 को अपडेट, लेकिन अगर आप स्टेबल वर्जन पे हो तो स्टेबल वर्जन पे रहो, वो आपके लिए बेटर रहेगा। इसकी फाइनल रिलीज डेट 17.2 की कब आ सकती है, तो इसके लिए हम चलते हैं कैलेंडर में, और अभी फिलहाल इस मंथ में आपको इसके बेटा अपडेट्स ही नवंबर में देखने मिलेंगे और इसका जो स्टेबल वर्जन आएगा वो आपको दिसंबर के महीने में देखने मिलेगा, जिसके बाद हो सकता है कुछ टाइम तक अपडेट्स नहीं आए, क्योंकि फिर वो क्रिसमस का टाइम और न्यू ईयर का टाइम होता है जहां पे एप्पल अपडेट्स पुश नहीं करता है, छुट्टी का टाइम होता है। तो ये थी कहानी दोस्तों iOS 17.2 beta 2 की। क्या आपने ये वाला अपडेट डाउनलोड इंस्टॉल किया है, आप कौन से वर्जन पे चला रहे हो, जो स्टेबल वर्जन पे चला रहे हो उसमें आपको किस तरीके का बैटरी परफॉर्मेंस देखने मिल रहा है 17.1.1 पे, मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया, पसंद आया लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.